फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel knitting lesson. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर जाली डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के sweater, gents sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 10 के मल्टीपल फंदे लेकर 5 फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 10 के मल्टीपल देखिए, 10 फंदे गिन लीजिए, फिर से 10, फिर से 10, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके 5 फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है, 10 सिलाइयों का डिज़ाइन है और 20 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी प्रोजेक्ट लिए फंदे बढ़ाने हों तो आप उसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिए हैं 35 फंदे, 10 दिया 30 और 5 फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी बनाई हुई है। डिज़ाइन की ये पहली सिलाई है, तो ध्यान दीजिएगा कि बॉर्डर के बाद की जो पहली सिलाई आएगी वो कैसे बनेगी। पहला फंदा उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है, मैं हमेशा ही इसे उल्टा बनाती हूँ। अब धागा पीछे करके पूरी सिलाई को सीधा बनाना है। देखिए इस तरह से धागा पीछे करके पहली सिलाई को सीधा सीधा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से पूरी सिलाई को मैंने सीधा सीधा बना लिया है। लास्ट के फंदे को भी मैं हमेशा ही उल्टा बुनती हूँ दोनों साइड से। इससे क्या होता है, ये जो दोनों साइड की किनारी होती हैं ये मुड़ती नहीं है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड की सिलाई को आप पूरा उल्टा उल्टा बना दीजिए। तो देखिए धागा अपनी तरफ करके इस पूरी सिलाई को इस तरह से कंप्लीट कर दीजिए। दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, तीसरी सिलाई में ये जाली डिजाइन बनेगा। तो पहला फंदा स्लिप कीजिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। देखिए एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, अब चार फंदे सीधे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार, यानी टोटल यहाँ पर आपके पांच फंदे होने चाहिए। धागा आपका पीछे ही रहे। देखिए एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर दीजिए। धागे को अपनी तरफ ले आइए और एक फंदा यहाँ पर सीधा बनाइए, तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के इस तरह से सीधा कीजिए, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर दीजिए। अब देखिए जो फंदा हमने यहाँ पर घटाया वो पहले ही जाली से बढ़ गया। अब पांच फंदे सीधे बनाइए। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब फिर से यही वाला डिजाइन बनाना है, एक और ये दो। आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर दीजिए, धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा। फिर से धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। फिर से पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब जो डिजाइन यहाँ पर बनाया वही यहाँ पर बनेगा। आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा ये सीधा, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और इस तरह से पलट के इसे सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। अब देखिए एक, दो, तीन, चार। आप चाहो तो इस फंदे को भी सीधा बना सकती हैं, लेकिन मैं लास्ट के फंदे को हमेशा ही उल्टा रखती हूँ। तो इसके बाद भी यहाँ पांच फंदे आ गए। अब आ जाइए इसकी चौथी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ इस डिजाइन में उल्टी ही बनती हैं। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को उल्टा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई को देखिए, पहला फंदा उतारिए या बनाइए, धागा पीछे करके अब देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदे बनाने के बाद देखिए और ये वाला और ये वाला, आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का यहाँ एक कर दीजिए। अब धागे को अपनी तरफ ले आइए और तीन फंदे सीधे बनाइए। देखिए एक, दो और ये तीन। फिर धागे को अपनी तरफ कीजिए, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ है और दो का एक कर देंगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। अब तीन सीधे बनेंगे, एक, दो और ये तीन। फिर से देखिए एक और ये दो, आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ और तीन फंदे अभी ये सीधे। देखिए एक, दो और ये तीन। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। आगे से सिलाई डाल के इन दो फंदे का एक कर देंगे, क्योंकि यही डिजाइन हमारा रिपीट होते जा रहा है। धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इसे पलट के सीधा कर देंगे। पीछे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक और लास्ट में देखिए चार फंदे हैं, उनमें से हम तीन सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। लास्ट का फंदा मैं हमेशा ही उल्टा रखती हूँ। अब आ जाइए इसकी उल्टी साइड पर और छठी सिलाई पर। उल्टी साइड की सिलाई को आप धागा अपनी तरफ करके पूरा उल्टा उल्टा बुन दीजिए। छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, सातवीं सिलाई है और सीधी साइड। सातवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा उतारिए या बनाइए। अब धागा पीछे देखिए, एक, दो, यहाँ अगर हम टोटल गिनेंगे तो ये हमारे तीन फंदे हो चुके हैं। देखिए चार और ये पाँच, यहाँ पर आपने पांच फंदे इस तरह से बना लेने हैं। अब ये देखिए ये जाली वाला और ये फंदा, आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो का यहाँ पर एक कर दीजिए। धागा अपनी तरफ, अब ये जो बीच वाला फंदा है इसे सीधा बनाएंगे तो यहाँ पर जाली आ गई। फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब फिर से हमें पांच फंदे सीधे बनाने हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जाली वाला और ये फंदा, आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ और इस बीच वाले फंदे को सीधा बनाएंगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। धागा अपनी तरफ ले आएंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, ये फंदा और ये जाली, पीछे से सिलाई डाल के यहाँ दो का एक कर देंगे। अब फिर से पांच फंदे सीधे बनेंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये जाली और ये फंदा, आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ और ये देखिए इस फंदे को सीधा बनाएंगे तो यहाँ फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, ये फंदा और ये जाली, धागा अपनी तरफ है और पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। लास्ट में देखिए पांच फंदे हैं, उनमें से मैं चार सीधे बनाऊंगी, एक, दो, तीन और ये चार, और लास्ट के एक फंदे को मैं हमेशा उल्टा रखूंगी। अब आ जाइए इसकी आठवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड की सिलाई को आप फिर से धागा अपनी तरफ करके उल्टा उल्टा बुन लीजिए। आठ सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर। नौवीं सिलाई पर देखिए एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, अब ये दो, तीन, चार और ये पाँच। ये देखिए यहाँ पर इस तरह से पाँच फंदे बनाने के बाद ये फंदा और ये जाले, इन्हें आप ऐसे थोड़ा सा लूज कीजिए। आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का एक कर दीजिए। फिर धागा अपनी तरफ ले आइए और इस बीच वाले फंदे को सीधा बनाइए। तो जो यहाँ पर घटाया वो जाली से बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ इस जाली वाले फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ है, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब पांच फंदे सीधे, देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर से वही करना है। देखिए ये फंदा और ये जाली, इनको थोड़ा सा हम ऐसे कर लेंगे। आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ और बीच वाले फंदे को सीधा बना देंगे। फिर धागा अपनी तरफ, जाली वाले फंदे को पलट के हम सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे। अब पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये फंदा और ये जाली, ये देखिए इस तरह से आगे से सिलाई डाल के इन दो का हम एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ, ये एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। पीछे से सिलाई डाल के दो का एक और लास्ट में पांच फंदे हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, इनमें से मैंने सीधे बनाए और लास्ट के फंदे को उल्टा। नौ सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। दसवीं सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी हैं। इन्हीं दस सिलाइयों को दोबारा से रिपीट करना है, लेकिन इसमें सिर्फ ये हमारी जगह चेंज हो जाएगी। जो डिज़ाइन यहाँ पर बनाया है वो अब यहाँ पर बनेगा और एक यहाँ पर बनेगा। यहाँ पर हाफ डिजाइन बनेगा और यहाँ पर भी हाफ बनेगा। लेकिन जो डिजाइन की पहली सिलाई यहाँ से शुरू की थी वही ग्यारहवीं सिलाई आपको पूरी सीधी बुननी होगी। तो देखिए पहले फंदे को उल्टा, धागा पीछे, और ये जो हमारी ग्यारहवीं सिलाई है धागा पीछे करके इसे पूरा सीधा सीधा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। ग्यारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। बारहवीं सिलाई फिर आप उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनाइए। तो देखिए धागा अपनी तरफ खींच के और इस बारहवीं सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। बारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। तेरहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। तेरहवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए क्योंकि यही वाला डिजाइन अब हमारा यहाँ से रिपीट होगा। तो पहला फंदा मैं हमेशा ही इसका उल्टा बुन लेती हूँ, धागा पीछे, और ये देखिएगा एक, दो, ये दो फंदे सीधे हो गए, यानी टोटल यहाँ पर आपके तीन फंदे होने चाहिए। इसको स्लिप कीजिए या उल्टा बनाइए। अब ये वाला जो फंदा है इसको हमने ऐसे करना है, पहले धागा अपनी तरफ ले आएंगे, इसे इस तरह से पलट के हम सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का यहाँ पर हम एक कर देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब एक और ये दो, आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ और ये एक फंदा सीधा। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। फिर से पांच फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब एक और ये दो, आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे को पलट के इस तरह से सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब एक और ये दो, आगे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ दो का एक करेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके लास्ट में देखिए तीन फंदे हैं, इनमें से दो सीधे हो जाएंगे, एक और ये दो, और लास्ट का फंदा उल्टा। अब आ जाइए इसकी चौदहवीं सिलाई और उल्टी साइड पर। इस सिलाई को आप पूरा उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। चौदह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, पंद्रहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। पंद्रहवीं सिलाई को आप फिर से ध्यान से देख लीजिए। पहला फंदा उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे। अब देखिए ये एक फंदा सीधा हो गया, ये दो और ये जाली वाला भी सीधा बना दीजिए। फिर धागे को अपनी तरफ ले आइए, इस फंदे को पलट के सीधा कीजिए, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन, आगे से सिलाई डाल के दो का एक। अब धागा अपनी तरफ और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। आगे से सिलाई डाल के दो का एक, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक। अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। ये देखिएगा, अब ये एक और ये दो, आगे से सिलाई डाल के इन दो फंदे का यहाँ एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ ले आएंगे और ये देखिए ये जाली वाला एक, दो और तीन सीधे बनाने के बाद लास्ट के फंदे को उल्टा बना देंगे। अब आ जाइएगा इसकी उल्टी साइड पर और सोलहवीं सिलाई पर। उल्टी साइड की सिलाई को आप पूरा उल्टा उल्टा बना दीजिए। सोलह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइए इसकी सत्तरवीं सिलाई और सीधी साइड पर। सत्तरवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहला फंदा उल्टा, धागा पीछे, ये देखिए एक और ये दो, दो फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ ले आइए, इस फंदे को पलट के सीधा कीजिए, एक और ये जाली दो, पीछे की साइड से सिलाई डाल के धागा अपनी तरफ है और दो का एक कर दीजिए। अब पांच फंदे आप सीधे बनाइए, देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए ये जाली और ये फंदा, आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कीजिए, धागा अपनी तरफ और बीच वाले फंदे को सीधा बनाइए, फिर धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कीजिए, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर दीजिए। अब फिर से पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए ये जाली और ये फंदा, आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कीजिए, धागा अपनी तरफ और इस बीच वाले फंदे को सीधा बनाएंगे तो जाली से फंदा बढ़ गया। धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे, ये फंदा और ये जाली, पीछे से सिलाई डाल के इन दो का एक कर देंगे। अब पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए ये जाली और ये फंदा, आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कर देंगे, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे सीधे, देखिए एक और ये दो, और लास्ट के फंदे को उल्टा बनाएंगे। सत्रह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अट्ठारहवीं सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए।
अट्ठारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं, उन्नीसवीं सिलाई है और सीधी साइड है। उन्नीसवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा उतारिए या बनाइए, आपकी अपनी मर्जी है। धागा पीछे, ये देखिए, एक और ये दो फंदे ये सीधे हो जाएंगे। फिर धागा अपनी तरफ कीजिए और ये देखिए, ये जो जाली वाला फंदा है इससे पलट के इस तरह से सीधा कीजिए। पीछे की साइड से सिलाई डाल के यहाँ पर आप दो का एक कर दीजिए। अब पांच फंदे सीधे, देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये फंदा और ये जाली, इन दोनों को देखिए इस तरह से लूज कीजिए। आगे से सिलाई डाल के इन दो का एक कर दीजिए। फिर धागे को अपनी तरफ ले आइए और इस बीच वाले फंदे को सीधा बनाइए। धागा अपनी तरफ, इस फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। फिर वही पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। ये देखिए ये फंदा और ये जाली, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक करेंगे। धागा अपनी तरफ और ये फंदा सीधा बनाएंगे तो यहाँ फंदा बढ़ गया। फिर धागा अपनी तरफ, इस जाली वाले फंदे को पलट के सीधा कर देंगे। धागा अपनी तरफ है, पीछे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। फिर से पांच सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब ये देखिएगा, ये फंदा और ये जाली, इन्हें थोड़ा सा ऐसे लूज करेंगे। आगे से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ करके लास्ट में देखिए एक और ये दो फंदे सीधे बनाए और लास्ट के फंदे को उल्टा। उन्नीस सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। बीसवीं सिलाई उल्टी साइड से आप धागा अपनी तरफ करके पूरी उल्टी उल्टी बना दीजिए। इस तरह से फ्रेंड्स बीस सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर हो जाता है। इन्हीं बीस बीस सिलाइयों को आगे आगे रिपीट करना है। नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग के लिए फिर से आपने वही करना है। पहली सिलाई सीधी साइड की पूरी सीधी बनाइए, दूसरी सिलाई उल्टी साइड की पूरी उल्टी बनाइए, तीसरी सिलाई पर यहाँ पर देखिए ये पांच फंदे बुनने के बाद आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कीजिए, फिर ये जाली पैटर्न हो जाएगा और इस डिज़ाइन को इस तरह से आप रिपीट कीजिए। जब आप इन्हें बीस बीस सिलाइयों को बार बार रिपीट करेंगी तो देखिए आपका ये सुंदर सा डिज़ाइन इस तरह से बनता चला जाएगा। फ्रेंड्स अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.